दोस्तों रिलायंस पावर की बात करें तो यहाँ पे लगातार अपर सर्किट लग रहे हैं। स्टॉक 32 तक पहुंच चुका है और जो पुराना इसका हाई है 52 वीक का, उसको क्रॉस करने की तैयारी शुरू कर चुका है। अब इसके पीछे वजह यह है कि लगातार बहुत तेज़ी से प्रमोटर अपने कर्ज को चुकाने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने डिसीजन ले लिया है कि कंपनी को बहुत जल्द पूरी तरह से कर्ज मुक्त करना है, यानी 2024 का टारगेट रख लिया है। इस 2024 में ही कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री हो जाएगी। और सिर्फ रिलायंस पावर की बात नहीं, रिलायंस इंफ्रा जिसकी सब्सिडी कंपनी रिलायंस पावर है, उसमें भी लगातार कर्ज को चुकाया जा रहा है। यानी अनिल अंबानी आने वाले समय रिलायंस इंफ्रा और रिलायंस पावर को लेकर आगे बढ़ने वाले, क्योंकि दूसरे बिजनेस तो सारे उनके हाथ से चले गए, सारी कंपनियां नीलाम हो चुकी है। ऐसे में इन्होंने ठान लिया है कि अपने कुछ एसेट बेच के भी कंपनी के कर्ज को खत्म किया जाए, और इसी ने, इस फैसले ने पूरा माहौल बदल दिया। तो यहाँ पे इन सारी बातों को समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे, क्या इस लेवल पे रिलायंस पावर में हमें खरीदारी करनी चाहिए, क्या रिलायंस पावर आने वाले दिनों में थ्री डिजिट में जा सकता है, यानी हंड्रेड को क्रॉस कर सकता है, समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले रिलायंस पावर के कारोबार की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई 30.55 पर, क्लोजिंग थी कल की 30.30 के आसपास। इंट्राडे में 30.40 का लो भी बना, यानी गिरावट नहीं हुई, और जो हाई है वो 30.80 का है, यानी 5% का अपर सर्किट लगा। तो कारोबार हुआ, ट्रेडिंग हुई, लेकिन अपर सर्किट लग गया। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो 27 मार्च को स्टॉक 27.65 के आसपास था, जहां पे 0.2% की तेजी बनी थी। 28 मार्च को स्टॉक 28.25 पर आ गया, जहां पे 2.2% की तेजी बनी। 1 अप्रैल को स्टॉक 28.90 के आसपास क्लोजिंग दी, जहां पे 2.3% की तेजी बनी। यानी पिछले कुछ दिनों से यह एक तरह से सर्किट लिमिट से बाहर है, लेकिन तेजी के साथ क्लोज दे रहा था। भले ही 5% का अपर सर्किट ना लगाओ, लेकिन लगातार पॉजिटिव क्लोजिंग हो रही थी। उस पर 2 अप्रैल को फिर से अपर सर्किट लग गया, स्टॉक आ गया 30.30 के आसपास 4.8% की शानदार तेजी के साथ। और आज 3 अप्रैल को स्टॉक फिर से 5% के अपर सर्किट के साथ 3.80 पर आ चुका है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि लगातार तेजी का वातावरण बना हुआ और इसी तेजी ने 31.84 पर स्टॉक को पहुंचा है। तो कंपनी में लगातार दूसरे दिन भी अपर सर्किट लगा है। पिछले 5 दिन में रिलायंस पावर के शेयर में 19% की शानदार तेजी बन चुकी है। पिछले 4 साल में अनिल अंबानी की इस कंपनी के शेयरों में 2700% का बम्पर उछाल देखने को मिला है। रिलायंस पावर के शेयरों का 52 वीक का जो लो लेवल है वो देख सकते हो यहाँ पे 10.30 का और हाई 33.10 का है, यानी एक ज़बरदस्त उछाल स्टॉक में हमने देखने को मिला है। अब रिलायंस पावर के शेयर 27 मार्च 2020 को 1.13 के आसपास थे कोविड काल में। कंपनी के शेयर 3 अप्रैल 2024 को 31.84 पर पहुंच गए। रिलायंस पावर के शेयरों में पिछले चार साल में 2717% का में ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिला। तो रिलायंस पावर में किसी ने अगर 27 मार्च 2020 को अगर वन लाख रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया होता तो आज उनका इन्वेस्टमेंट 28.17 लाख रुपये तक पहुंच गया होता, तो यानी एक लाख का 28 लाख हो जाता। रिलायंस पावर के शेयरों में पिछले एक साल में 205% का बम्पर उछाल देखने को मिला। रिलायंस पावर के शेयर 3 अप्रैल 2023 को 10.43 के आसपास थे। कंपनी के शेयर 3 अप्रैल 2024 को 31.84 पर तक पहुंच गए। पिछले छः महीनों में रिलायंस पावर के शेयर में 65% की बम्पर तेजी आई है। कंपनी के शेयर इस अवधि में 19.25 रुपये से बढ़कर 31 तक पहुंच गए और लगातार तेजी का वातावरण बन रहा है, काफ़ी शानदार। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ये तेज़ी सिर्फ रिलायंस पावर में नहीं, रिलायंस इंफ्रा में भी शानदार तेजी है और स्टॉक काफ़ी तेज़ी से वो भी प्रदर्शन कर रहा है। आपको पता होगा रिलायंस इंफ्रा की ही सब्सिडीज कंपनी रिलायंस पावर है, दोनों एक उससे जुड़ी हुई है। और रिलायंस इंफ्रा के शेयर में तेज़ी के पीछे वजह की कंपनी कर चुकाने जा रही है। और जो खबर निकल कर आई, रिलायंस इंफ्रा ने एक्सचेंज को जानकारी दी है कि कंपनी ने सेटलमेंट एग्रीमेंट की शर्तों के मुताबिक JC Flowers asset reconstruction private limited को अपनी देनदारी का आंशिक भुगतान यानी पार्ट पेमेंट कर दिया है। साथ ही सेटलमेंट एग्रीमेंट को भी मॉडिफाइड किया है, यानी कंपनी लगातार अपने पेमेंट को सेटल करने की कोशिश कर रही है। और इसी वजह से देखो रिलायंस इंफ्रा के शेयर में भी ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है। ये देख सकते हो कि पिछले चार सालों में तीन हज़ार प्रतिशत का बम्पर रिटर्न दिया है। सत्ताईस मार्च 2020 को जो स्टॉक 9.20 के आसपास था वो अप्रैल 2024 को 293 तक पहुंच गया है। तो ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है स्टॉक ने, निचले लेवल से लोगों को बहुत बेहतर और शानदार उम्दा रिटर्न दिया है स्टॉक ने। यहाँ पे देखो कि 2 अप्रैल 2024 को ये 293 के आसपास था। कंपनी के शेयरों का 52 का लो लेवल 131 के आसपास का है। तो देख सकते हो कि यहाँ पे रिलायंस पावर, रिलायंस इंफ्रा दोनों ही उछाल मार रहे हैं। अब देख सकते हो कि रिलायंस पावर के लिए भी जो सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक और डीबीएस बैंक के साथ में लोन सेटलमेंट कर लिया है। और 27 मार्च को ही देख सकते हो कि जो रिलायंस पावर की सबसे कंपनी है कलाई पावर प्राइवेट लिमिटेड और रिलायंस क्लीन लेज, इन्होंने एक डेट सेटलमेंट एग्रीमेंट साइन किया है। और इसके माध्यम से देखें तो ऑटोनॉमी इन्वेस्टमेंट के माध्यम से करीब वन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री करोड़ का जो कर्ज था उसको सेटल कर दिया है। इसके अलावा रोज़ा पावर सप्लाई और टोटा हाइड्रो पावर प्लांट के माध्यम से भी इन्होंने अपने बड़े कर्ज को सेटल किया करीब 425 करोड़ के। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो कि इन्होंने जे एस डब्ल्यू रिन्यूएबल एनर्जी को अपना 45 मेगावाट का विंड प्रोजेक्ट 132 करोड़ में बेच दिया है। यानी कंपनी बहुत सारे डिसीजन एक साथ ले रही है, जिससे बात समझ में आ रही है कि जल्द ही कंपनी पूरी तरह से कर्ज मुक्त हो जाएगी और आने वाले समय इसकी प्राइस कई गुना बढ़ने की ताकत है। अब यहाँ पर इसी को लेकर प्रभुदास लीलाधर की तरफ से सीजो कुटपतलीगन का कहना है कि टेक्निकल लेवल के हिसाब से देखें तो स्टॉक आने वाले समय 25 को ब्रेकआउट दिया तो अब आने वाले समय इसके जो टारगेट है वो 33 तक जाने की संभावना है, 33 तक स्टॉक जा सकता है। अब यहाँ पे जो टेक्निकल लेवल के हिसाब से देखें तो यह एक 33 का एक जोन है, यह पार करने के बाद यहाँ पे एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो 33 को क्रॉस करने के बाद जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो 39 का होगा और 39 को इसने क्रॉस कर लिया तो फिर 44 का टारगेट देखने को मिल सकता है, यानी स्टॉक 44 तक जा सकता है। और इसका जो सपोर्ट बन रहा है वो 22 के आसपास है। तो एनालिस्टों का कहना है कि 22 के सपोर्ट के साथ इसमें आप खरीदारी करें, 44 का आपको टारगेट देखने को मिल सकता है। अब यह एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, एनएसई ने चार नए इंडेक्स लॉन्च कर दिए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि एनएसई ने जो मार्केट बंद होने के बाद जो जानकारी दी है कि वो चार नए इंडेक्स शुरू करने जा रहे हैं। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने जानकारी दी है कि ट्रेडिंग सिस्टम पर ये नए इंडेक्स 8 अप्रैल से लॉन्च होंगे। ये इंडेक्स कैपिटल मार्केट और एफ एंड ओ सेगमेंट दोनों के लिए होंगे। और इसमें देख लो कि Nifty Tata group 25% cap, Nifty 500 multi India manufacturing 50 30 20 और Nifty 500 multi cap infrastructure 50 30 20 और Nifty mid small health care शामिल है। तो ये नए इंडेक्स होंगे जो 8 अप्रैल से शुरू हो जाएंगे। तो 8 अप्रैल से शुरू होने वाले इंडेक्स में देखिए हेल्थ केयर सेक्टर से जुड़े मझोले और छोटे स्टॉक्स के प्रदर्शन को दर्ज किया जाएगा। इस लिस्ट में 30 स्टॉक को शामिल किया जाएगा। इस इंडेक्स में शामिल स्टॉक्स में मैक्स हेल्थ केयर का 14.26% का वेटेज होगा, लुपिन का 9.19% का वेटेज होगा और अरबिंदो फार्मा का 7.21% का वेटेज होगा। इसके अलावा Nifty 500 multi cap India manufacturing 30 30 20 इस इंडेक्स के जरिए लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप के चुनिंदा स्टॉक का प्रदर्शन देखा जाएगा। इस इंडेक्स में कुल 75 कंपनियों को शामिल किया जाएगा और इसमें रिलायंस पावर का वेटेज 9.96% के आसपास है। और यहाँ पे दूसरी तरफ और कंपनियों में देखें तो जिसमें आपको यहाँ पे आपको सन फार्मा का दिखाई देगा, टाटा मोटर का वेटेज भी 4.88% के आसपास दिखाई देगा। इसके अलावा निफ्टी टाटा ग्रुप 25% को भी शामिल किया जा रहा है। ये इंडेक्स कॉर्पोरेट ग्रुप में शामिल चुनिंदा कंपनियों के स्टॉक का प्रदर्शन ट्रैक करेगा। इस इंडेक्स में TCS, Tata Motors, Titan company समेत ग्रुप की कुल 10 कंपनियां शामिल होगी। टीसीएस का वेटेज सबसे ज़्यादा है, 24.53% होगा और टाटा मोटर्स का इसमें 16.11% का वेटेज होगा। तो ये अलग-अलग बहुत सारे इंडेक्स शामिल होंगे, जिसमें अब यहाँ पे Nifty 500 multi cap infrastructure को भी शामिल किया जा रहा है, जिसमें 75 कंपनियां शामिल होगी। इसमें एल एन टी, रिलायंस इंडस्ट्रीज और भारती एयरटेल जैसी कंपनियां शामिल होगी। तो ये कुछ नए इंडेक्स है जो शामिल होने वाले हैं, जिसमें आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आने वाले समय। तो कुल मिला के रिलायंस पावर में ये अच्छा मौका है, खरीदारी करनी चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.